हसीन दिल रुबा उन मर्दों के लिए एक चितावनी है जो खूबसूरत लड़कियों के चक्कर में पढ़कर अपने हाथ और नाग दोनों को कटवा देते हैं रानी के शुरुवात में एक आदमी को नदी में स्विमिन करते हुए दिखाया जाता है और फिर एक औरत गली के कुटों को कुछ खिला रही है तबी पीछे एक घर में विस्वोट हो जाता है और वो औरत अंदर जाकर देखती है तो वहां किसी का हाथ पड़ा है और उस हाथ में रानी के नाम का टैटू बना हुआ है और इसी औरत का नाम है रानी पुलिस आती है और जाच में पाती है कि मनने वाले आर्मी के सिर पर पहले किसी चीज़ से वार किया गया था और मनने वाला आर्मी रानी का पती है रानी को इन्वस्टिगेशन के लिए ले जाया जाता है कहानी 6 महीने पीछे चली जाती है ये कहानी है रिशप सक्सयाना उफ रिशू की जो अपनी मा लता और प्रिता बिर्जराच के साथ जौलापूर में रहता है वो एक इंजीनियर है और शादी के लिए एक लड़की की तलाश में है उसकी मा से हमें पता चलता है कि वो दो साल पहले जब एक लड़की को देखने के लिए गया था तो उसे वो लड़की काफी पसंद आई थी और जब उस लड़की से रिशू ने पूछा कि तुम्हें और क्या क्या अच्छा लगता है रानी जो खिड़की से अपने होने वाले पती को देख रही है और डिशू भी उसको देखकर बावला हो जाता है बातचीत के दोरान रानी की मा रानी की तारीफ कर रही है कि ये सारी डिशिज उसी ने बनाई है क्योंकि वो चाहती है कि उनका जल्दी से अपनी रानी बिटिया से पीछा छूटे वो उन्हें बताते हैं कि उनकी बेटी घरेलू टैप की है वहां रानी की मौसी रानी को इस लड़के यानी की रिश्यू के लिए हाँ कहने को कहती है क्योंकि एक तो रानी की उमर होती जा रही है और वो दूसरा मांगलिक है इस वज़ा से दो साल में उसके लिए सिर्फ दो रिष्टे आए हैं जिनसे उसके कुंडली मैच हुई है जिसमें से एक टकला है और दूसरा रिश्यू मौसी बाहर आकर बताती है कि रानी ने रिशी को अंदर किचन में बुलाया है उसकी मा रिशी को समझाती है कि अब इस बार मत पूछ लेना कि तुम्हें और क्या-क्या पसंद है अंदर जाकर जब वो रानी से मिलता है वो काफी शर्मारा होता है इसलिए रानी खुदी अपने बारे में उसे बताने लगती है कि उसने इंग्लिश लिटरिचर से मे किया है और टाइम पास के लिए ब्यूटी सलॉन में मैनेजर की जॉब कर रही है और उसे घर का काम करना बिलकुल पसंद नहीं है लेकिन वो काफी होमली टैप की है और रिशू को काफी अच्छा कॉमबो मिल रहा है तन मन का धन वहाँ उसकी मा रानी की मा से कहती है कि उनकी बस दो डिमांड्स है एक तो लड़की होमली हो और दूसरी सिंपल रानी की मा कहती है फिर तो ये राम सिता की जोड़ी है रानी रिशु से पूछती है कि आपने दिनेस पंडित के नौवल्स पड़े हैं वो बेस्ट क्राइम नौवल्स लिखता है वो छोटे-छोटे शहर में बड़े-बड़े कतल करा देता है रानी रिशु से उसकी होबीज के बारे में पूछती है तो वो बताता है कि छुट्टी वाले देन उसके पड़ोसी उसे कभी फ्रेज तो कभी पंखाटी करने के लिए घर बुला लेते हैं वो इंजीनियर है इसलिए यही सब उसकी होबीज हैं रानी उसकी होबीज के काम दे देती है और पंखाटी करने को कहती है रिशू की माँ टॉलेट करने के बादे किचन में आती है और देखती है कि रिशू वहाँ पंखाटी कर रहा है वो उन्हें फाइनल डिसीजन बताने की बात कहकर वहाँ से चले आते हैं रिशू की माँ कहती है कि अगर तुमने उस लड़की से शादी की तो मैं जहर पीलूँगी रिशू कहता है कि उसे रानी पसंद है उसकी माँ कहती है ठीक है फिर मैं यहाँ लटक जाती हूँ हमारी अस्थियां बहा देना और फिल ले आना अपनी प्यारी रानी को और जब वो देखती है कि कोई उसे म्रने से नहीं रोक रहा तो वो कहती है मैं कूच जाओंगी यहां से वो वहाँ बैठे अपने पति से कहती है तुम तो हिल भी नहीं रहे इस पर वो कहता है Decide कलो तुम्हें किस तरह से मरना है उसकी मा कहती है कि रिशू तमसे वो लड़की हैंडल नहीं होगी रिशू कहता है वो इंजीनियर है सौ सा वोल्ट की तार हैंडल कर सकता है तो वो क्या चीज है वहां रानी कहती है कि उस लड़की की तो किसमत खुल गई मेरे जैसे टोटा लड़की पाकर और रिशू भाईया अब दिनेस पंडिट के नॉवल्स पढ़ने लगते हैं और इतने बावले हो जाते हैं कि रानी के नाम का चाटू अपनी कलाई में गुदवा लेती हैं फाइनली रिशू और रानी की शादी हो जाती है और आपको लगता हो कि अब सुहाग रात का सीन बनेगा लेकिन नहीं यहां हम रानी को पुलिस इस्टेशन में बैठा देखते हैं और हमें पता चलता है कि रिशू मर चुका है और रानी में सस्पेक्ट है उनकी शादी को दो महीने बीच चुके हैं और पुलिस इंस्पैक्टर किशूर, रानी से पूझता है कि तुमने क्यूं इतने प्यार करने वाले इंसान की जान लेली लेकिर रानी कहती है कि उसने अपने पती को नहीं मारा कहानी दो मेने पीछे जाती है शादी के बाद रानी अपने ससुराल जौलापूर आ चुकी है और उसके वाइस ओवर से हमें पता चलता है कि उसे जौलापूर बिल्कुल पसंद नहीं आया वो वाश्रूम जाती है और तभी दर्वाजा खुला होने के वज़े से पानी उनके बैडरूम तक आ जाता है और इशू पोच्छा लेकर शुरू हो जाता है रानी ये सब देखती है और बिना कुछ कहीं सो जाती है अगले सुबा वो देख सुटती है और चाय के लिए पूचती है रिशू कहता है कि मैं तुम्हेले चाय लेकर आता हूँ लेकि शासुमा उसे रोग दिती है और रानी से कहती है कि आज तुमारी मूँ दिखाई है और आज तुम चाय और पकोडे बनाओ और अब सासुमा को पता चलता है रानी सेंपल और घरेलु रड़की नहीं है उसे तो चाय तक बनानी नहीं आती रात में दोनों बैड़्रूम में होते हैं और रिश्यू उसे बताता है कि वो हनीमून में गोवा चलेंगे। बातो बातो में रानी को पता चलता है कि रिश्यू को एक लड़की पसंद थी लेकिन वहाँ उसके डाल नहीं गली। जिसे सुनकर रानी को गुसा आजाता है और वो कहती है कि तुम्हें बैठे बिठाई बिना महनत की एक होट लड़की मिल गई लेकि तुम्हें उसकी वैल्यू नहीं है वो उस पर चिलाने लगती है। रिश्यू खुद को बातरू में बंद कर लेता है। अगले दिन रिश्यू सबजी लेकर आता है तो उसकी मा कहती है खुद तो तुम चले गए मार्केट और हमें छोड़के इस ब्यूटी पालर के साथ। देखो अपने नए बाप को क्या किया है तुम्हारी रानी ने हमारा जुलूस निकाल रही है ये अपने ससुर के बालों को कलर करके। मैं कीचन में दिन भग काम करूँ और ये मारानी अपनी तश्रीफ तक नहीं हिलाएं। अगले दिन जब रिशू रानी को चाई के लिए कहता है तो रानी अपना पल्लू गिराने की कोशिश करती है लेकिन वो अटक जाता है और सासुमा आगर कहती है कि रात में क्या तुम साथ सीडी खेलती हो जो दिन में तुम्हें पल्लू गिराना पड़ता है। सासुमा कहती है कि कुछ नहीं तुम सीरियल देखो। वहार रिशू का फ्रेंड रिशू को बैडरूम पर शेर बनने को कहता है रात में रिशू सेक्स पावर बढ़ाने वाली होमियोपैथी की दो ड्रॉप्स पानी में मिला कर पीता है और बैट पर्चर का प्रैक्टिस करने लगता है। उसके बाद वो कोशिश करते हैं लेकिन कुछ हो नहीं पाता क्योंकि रिशू का एकसाइनमेंट के चक्कर में बहुत जल्दी फॉल हो जाता है। सुभा रिशू रानी को उसकी मा और उसके मौसिय से बात करती वे सुनता है कि रिशू मिस्तर बर अच्छा नहीं है और वो जुगनू निकला उसका काम होते ही वो फुस हो गया। रिशू वो सब सुनका दुखी हो जाता है और रानी से बात करना बंद कर देता है। रानी अकेले पढ़ जाती है, उसे समझ नहीं आता कि रिशु को क्या हुआ है, एक दिन रिशु का चचेरा भाई नील तिरपाठी वहां रहने आता है, नील काफी तेज तरार और हैंसम बंदा है, रानी उस पर मोहित हो जाती है, नील को पता चल जाता है कि रानी उसकी तरफ अट्राक्ट है, वो किचन चाय बनाने आती है और वहां रिशु होता है, वो सिर्फ पूछती है कि क्या तुम चाय प्योगे, और एक सिप पिकर वहां से चला जाता है, रानी वो चाय नील के लिए लेकर आती है, और नीर उसके साथ फ्लेट करने लगता है, वहां रानी यह भी बता देती है कि वो इस चादी को खतम करना चाती है, और उसके साथ रहना चाती है, नील घबरा जाता है, और बिना मतन खाए वहां से भाग जाता है, रानी शौकद हो जाती है, और वो रिशु को सब कुछ बता देती है, रिशु जो एक नई शुरवात करना चाता लेकिन ये जहरीला सच उसे और भी ज़्यादा आहत कर देता है सदमे में राणी का बनाया मटन खाने के बाद बिल्कुल शान्त हो जाता है कहानी प्रेजन्ट में आती है और किशोर को लगता है कि राणी एक जूटी आरध है और उसे एक जूटी कहानी सुना रही है इसलिए वो मेरे पास आई, इस पर रिशू उससे कहता है, तुम्हें लगा तुम्हारे भाईया सूतिया है, काट लो इनका और इनके लुगाई का, रिशू वापस आता है और रानी को पता चलता है कि रिशू निल से पिट कर आया है, रिशू रानी को घर से चले जाने को कहत रिशू और्टो का वेट करने लगता है लेकिन वो लड़के रिशू के सामने भी रानी के बाल में बहुत गलत सलत और काफी अपमान जनग बाते बोलते हैं वो रिक्षा रुकवाता है लेकिन रानी उससे कहती है कि वो उसे छोड़कर कभी नहीं जाएगी चाहे जो भी हो ज रिशू अपनी कार साफ कर रहा होता है और वो रानी को देखता है लेकिन वो उसको उठाने में बिलकुल मदद नहीं करता उसकी आँखो में रानी के लिए नफरद साफ साफ दिखती है और रानी सीडियों पर पेपर सोप देखती है जिसकी वाज़ा से वो फिसल गई थी वो रिशू से प्रेस वाले को देने के लिए पैसे मांगती है रिशू उसके पर्स से पैसे लेने को कहता है और जब वो रिशू का पर्स खोलती है तो उसे उस पर्स में पेपर सोप मिलता है रानी समझ जाती है कि वो सीडियों पर पेपर सोप रिशू ने ही रखा था इस वहां रानी आकर पूछती है कि क्या खाना लगा दू इस पर रिशू कहता है हाँ लगा दो और थोड़ा सा जहर भी मिला देना उसका दोस्त मौके की नजागत समझके वहाँ से खिसक लेता है रानी रिशू से कहती है कि मुझे मारना है तो मार डालो लेकिन इस तरह से मुझे सजा मत दो, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो वो छतकी मेर पर खड़ी हो कर कहती है कि दे दो मुझे धक्का, मार डालो रिशू उसके पास आता है और से धक्का दे देता है, लेकिन फिर वो उसका हारत पकड़कर उसे बचा लेता है रानी कहती है तुम्हें अगर मुझे मानना होता तो कब का मार चुके होते लेकिन मुझे पता है तुम उसे प्यार करते हो कई मिन्यों तके बाद रिशु रानी को माफ कर देता है और दोनों एक नॉमल पती पत्नी की तरह बिहेव करने की कोशिश करते है एक दिन वो मूवी देखने मौल जाते हैं तो रास्ते में उन्हें नील किसी लड़की के साथ दिखता है रानी उतर कर नील की बाइक का मेरर तोर देती है नील वहाँ से चला जाता है लेकिन थोड़ी देर बाद वो अकिला वापस आता है और रिशू से कहता है कि भावी जी से पूछो कि क्या वो बाइक के पीछे बैठेंगी ये सुनकर रिशू को गुसा आ जाता है नील का अपनी कार से पीछा करने लगता है और कई बार रिशू नील की बाइक को अपनी कार से ठोकता है निल घबराकर एक सूखी पड़ी नदी की तरफ बाइक मोड देता है और उस जगा रिशू की कार फर जाती है किसी तरह वो कार को गैराज के पास लाते हैं और वहां रानी को पता चलता है कि रिशू ने भी दिनेश पंडित की नौवल पढ़ना शुरू कर दिया है वो दोनों वहीं एक खोपचे में जाकर पहली बार अपना सुहाग दिन मनाते हैं किशो रानी को लेकर उसके महौले में आता है और फिर से उस दिन की घटना के उपर चर्चा करता है कि पडोसियों ने उन्हें क्या बताया था कि उस दिन नील जब उनके घर पे आया तो थोड़ी देर बार रिशू भी घर पर आ गया उस दिन एक बच्ची ने बताया था कि रानी दीदी जब घर से समान लेने के लिए बाहार निकली थी तो रानी ने उस बच्ची से रिशु भहिया को दर्वाजा बंद करने को कहा था लेकिन दर्वाजा नील ने बंद किया था एक चश्मदीद रिक्षे वाले से उस दिन के बारे में पूछता है वो रिक्ष्यावाला बताता है कि उस दिन रानी उसी के साथ नॉन्वेच लेने गई थी और वापसा कर वो कुत्नों को नॉन्वेच खिलाने लगी और थोड़ी देर बाद उनके घर में बलाश्ट हो गया किशोर पूशता है कि रिशू और नील के बिच इतनी टेंशन थी फिर रानी उन दोनों को अकेला छोड़कर बाहर क्या करने गई इस पर एक कॉंस्टेबल कहता है क्या पता वो हद्याश भाने के लिए बाहर गई हो तबी किशोर को एक कॉल आता है और एक फुटे सामने आता है कि नील रिशू के घर के पीछे से एक नदी में तयार कर विस्फोट होने कि से ठीक पहले भाग रहा था किशोर रानी से पूछता है कि तुम्हारा आशिक कहा है लेकिन रानी कहती है मुझे नहीं पता इस पर वो कॉंस्टेबल रानी को अंदर डाल कर काफे सूथती है लेकिन वो फिर भी अपना मून नहीं खोलती किशोर रानी को छोड़ने को कहता है वहां किशोर का सुप्रेम उसे भाबी जी का केस छोड़कर किसी दूसरे केस पर ध्यान देने को कहता है किशोर उनसे दो दिन का समय मांगता है अगले दिन किशोर रानी का जूट पकड़ो मशीन से टेस्ट कराने वाला है लेकिन रानी बात्रूम के बाहन बना कर वाश्रूम जाती है और अपनी जुत्ती में एक कील चुबो देती है ताकि उसे पेन हो जिसकी वज़े से उसकी हार्ट बीट सेम रहे और जूट पकड़ो मशीन में उसका जूट पकड़ाना जाए और ऐसा ही होता है बाहर आकर जूट पकड़ो मशीन संचालक किशोर से पूचता है कि क्या रानी हमेशा से ये फूट पेयर पेहनती थी क्योंकि वो लंगड़ा कर चल रही है इस पर कॉंश्टेबल उसकी जुत्ती चेक करती है तो उसे वो कील मिल जाती है लेकिन उस कील को हटाने के बावजूद भी रानी टेश्ट में पास हो जाती है और फिर वो उस दिन की कहानी सुनाती है जब बलाज चुआ था कुछ महीने पहले जब उसके साथ ससुर कुछ दिनों के लिए बाहर जाती है और रिशू भी घर का समाले निकले मारकेट चला जाता है तो नील रिशू के घर आता है जब रिशू घर पर नहीं था और वो अच्छानक रानी की अपेक्षा से पहले लोटाता है तो नील रिशू शे कहता है कि रानी उसके साथ भागने को तयार है रानी कहती है ये जूट बोल रहा है रिशू रानी को बाहर जाने के लिए कहता है ताकि वो नील के साथ चीजों को सुलज़ा सके रानी समालीनी बाहर चली जाती है और एक बच्ची से कहती है कि रिशू भई ऐसे कहो कि दरवाजा बंद कर ले रानी जब बजार से लोटती है कुट्टों को मटन खिला रही थी तो एक धमाका होता है और जब वो अंदर जाकर देखती है तो उसे रिशू का कटा हुआ हार दिखता है जिसमें रानी लिखा हुआ था वो रिशू के लिए रोने लगती है जोर रानी पर हत्यारा होने का आरोप लगाने में विफल रहते हैं जब उन्होंने पॉलिग्राफ क्लियर किया और खुशी खुशी पुलिस स्टेशन छोड़ देती है रानी की होटों पर एक अजीब किस्मी की मुस्कान देखती है कहानी पास साल आगे शिफ्ट हो जाती है क इशोर का ट्रांसफर हो गया है अब वो रेलवे स्टेशन पर है जहां उसे दिनेश पंडित की एक नौवल कसौली का कहर दिखती है जिसका जिक्र रानी ने उसके सामने कई बार किया था वो उस नौवल को पढ़ने लगता है बाद में हमें ये पता चलता है कि जब नील उ और फेस्बुक ग्रूप में लीक करने की धमकी देता है इससे नाराज रिशू उस पर हमला करता है और लड़ाई में रानी अपने पती को बचाने के लिए नील के सिर पर मतन की एक बड़े टुकड़े से वार करती है और गलती से उसे मार देती है रिशू नहीं चाहता था कि रानी पकड़ी जाए क्योंकि अभी अभी उनकी लव स्टोरी शुरू ही थी इसलिए वो एक प्लैन बनाता है और अपना टैटू वाला हाट काड़ देता है और इसे वहां रखता है जहां नील था वो नील को अपने कपड़े पहनाता है और विसफोट कर देता है ताकि ऐसा लगे कि ये उसका शरीर है और नील के कपड़ों में पीछे के रास्ते से भाग जाता है रानी बजा जाती है और हत्या के हत्यार को तुकड़े तुकड़े करवा देती है जिसे बार में वो उन तुकड़ों को गली के कुट्टों को खिला देती है और चलते चलते पर ठीक बैटती है कि अकल बदाम खाने से नहीं धुखा खाने से आती है गाइस ये मुवी काफी इंट्रेस्टिंग है एक मिनट के लिए आपको बोर नहीं करेगी आज की मुवी का एक्स्पलनेशन यहीं खतम होता है मैंने पहली बार किसी बॉलिवड मुवी को एक्स्पलेन किया है आपको ये एक्स्पलनेशन कैसा लगा कमेंड बॉक्स में लिखके जरूर बताईएगा बाबाई